तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए बैच के पहले वीडियो में। जी हाँ, आज से स्टार्ट हो रहा है क्लास टेंथ का न्यू बैच फॉर session दो हज़ार चौबीस पच्चीस। यानी कि अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं और आपका एग्जाम दो हज़ार पच्चीस में होने वाला है तो जुड़ जाइए Gyapan academy के साथ, क्योंकि आज से हो रहा है नया बैच का आगाज़ यानी कि शुरुआत। और मैं आप लोग को पहले ही बता चुकी थी कि नए बैच की शुरुआत तेरह मार्च से होगी, तो फाइनली आज तेरह मार्च है और आज से स्टार्ट हो रहा है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास का न्यू बैच स्टार्ट। लेकिन आज के इस वीडियो में हम लोग स्पेशली क्लास टेंथ के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं कि क्लास टेंथ में क्या क्या होने वाला है। और क्लास टेंथ के नए बैच की शुरुआत मैं उर्दू सब्जेक्ट से कर रही हूँ, तो आप लोग ऐसा नहीं सोचिएगा कि सिर्फ उर्दू सब्जेक्ट की ही तैयारी कराई जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उर्दू सब्जेक्ट के अलावा बाकी जितने भी सब्जेक्ट है, all subject, science, S S T, mathematics, Hindi, English, all subject की तैयारी एकदम धुआंधार ज़बरदस्त अंदाज में कराई जाएगी। तो आप लोग फुल्ली एनर्जी के साथ Gyapan academy से जुड़ जाएं, क्योंकि यहाँ पर अगर आप लोग Gyapan academy से जुड़ गए तो समझिए कि पढ़ाई को लेकर आप लोग को टेंशन नहीं लेना है, प्रिपरेशन को लेकर आप लोग को टेंशन नहीं लेना है, पढ़ाई से रिलेटेड जितने भी टेंशन है वो अपने दिमाग से निकाल कर आप लोग Gyapan academy से जुड़िएगा, क्योंकि Gyapan academy ये सिर्फ एक नाम नहीं है, एक ये सिर्फ यूट्यूब चैनल नहीं है, ये एक भरोसा है, एक विश्वास है जो स्टूडेंट हम पर करते हैं। और इसी भरोसे और इसी विश्वास को बनाने के लिए हम अपनी पूरी जी जान लगा देते हैं। एकदम तैयारी आप लोग की ज़बरदस्त अंदाज में कराई जाएगी। दो हज़ार पच्चीस के एग्ज़ाम के लिए आप लोगों को एकदम ख़तरनाक तरीके से प्रिपरेशन कराया जाएगा, ठीक है ना। तो आप लोग बस जुड़ जाए Gyapan academy के साथ और बाकी जितने भी पढ़ाई को लेकर टेंशन है ना सबको अपने दिमाग से निकाल दें। दो हज़ार पच्चीस को फोड़ कराना है आप लोगों को और टॉप ऑफ the best बनना है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो नया बैच स्टार्ट हुआ, ये तो नया सेशन स्टार्ट हो गया, नया बैच स्टार्ट हो गया आज से, तो ये जो नया बैच है पिछले वाले बैच, अभी जो बैच ख़त्म हुआ उसके मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा धुआंधार धमाकेदार होगा, क्योंकि सब कुछ फ्रेश आप लोगों को देखने को मिलेगा, फ्रेश वीडियोस देखने को मिलेंगे, fresh playlist, fresh P D F, और वो भी नहीं तो free of cost, free of cost आप लोग की तैयारी कराई जाएगी। तो सोचिए और क्या चाहिए आप लोगों को, इससे बड़ी खुशी की बात क्या हो सकती है कि ऑल सब्जेक्ट की तैयारी आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जा रही है और यहाँ तक कि पी डी एफ भी फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है, फ्री ऑफ कॉस्ट। इस बात पर लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है, क्योंकि पेड कोर्स के जरिए आप लोगों की प्रिपरेशन नहीं कराई जा रही है, पैसा नहीं लिया जा रहा है। तो इसके बदले में बस आप लोगों को क्या करना है, बस आप लोगों को एक छोटा सा काम करना है कि जितना ज़्यादा हो सके वीडियोज़ को शेयर करना है, दूसरों से शेयर करवाना है और सब्सक्राइब करवाना है, ठीक है ना। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है ना। आज के इस वीडियो का स्टेटस ज़रूर लगना चाहिए आप लोगों के मोबाइल पर, फटाफट स्टेटस लगा दीजिए और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों से पैसा नहीं लिया जा रहा है, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया जा रहा है, तो इसके बदले में आप लोग बस इतना काम करें कि वीडियोज़ को शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चाहो तो आप शेयर करके जितने भी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं सभी को Gyapan academy के साथ जोड़ दें। बस ये आप लोगों को काम करना है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं टेंथ क्लास के उर्दू का सिलेबस, क्योंकि सिलेबस पता रहेगा, उर्दू में क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है आप लोगों को पता रहेगा, तभी तो आप लोग की तैयारी सिस्टमेटिक तरीके से हो पाएगी ना।
ठीक है, आप लोग को एक तरह से अंदाज़ा मिलेगा कि कितना चैप्टर हमें पढ़ना है और कितना चैप्टर हम पढ़ चुके हैं। जैसे जैसे पढ़ाया जाएगा तो चैप्टर कंप्लीट होता जाएगा, तो कितना चैप्टर कंप्लीट हो गया, कितना चैप्टर बाकी है, अंदाज़ा मिलता है। तो सिस्टमेटिक तरीके से तैयारी करने के लिए आप लोगों को सिलेबस पता होना चाहिए कि आप लोगों को आप लोगों के उर्दू के सिलेबस में क्या क्या है। और इसी तरीके से ऑल सब्जेक्ट की तैयारी कराई जाएगी। सबसे पहले सिलेबस बताया जाएगा। जिस तरह मैं उर्दू का पहले सिलेबस बता रही हूँ और इसके अगले वीडियो में चैप्टर वन से स्टार्ट होगा, यानी कि पढ़ाना स्टार्ट किया जाएगा। उसी तरीके से बाकी जितने भी सब्जेक्ट हैं उसके साथ भी होगा, यानी कि science, S S T, mathematics, Hindi, English, इनके ये जब जितने भी सब्जेक्ट हैं उनकी सबसे पहले सिलेबस बताया जाएगा और तब अगले वीडियो से चैप्टर पढ़ाना स्टार्ट किया जाएगा। इसी तरीके से रहेगा। बस आप लोग को टेंशन नहीं लेना है, एनर्जी के साथ बस जुड़ जाना है, फुल्ली एनर्जी के साथ, और बाकी तैयारी कराने की जिम्मेदारी आप लोग हम पर छोड़ दीजिए। ठीक है, देखिए समझते हैं। देखिए लिख रही हूँ मैं class tenth new batch for session दो हज़ार चौबीस पच्चीस class tenth urdu syllabus, यानी कि सिलेबस है उर्दू का। क्लास टेंथ उर्दू की बात आती है, यानी कि टेंथ क्लास में अगर आपका उर्दू सब्जेक्ट है तो उर्दू में आप लोग को क्या पढ़ना है, उर्दू सब्जेक्ट का जो क्वेश्चन पेपर होता है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बस हमें उर्दू का उर्दू का जो क्वेश्चन पेपर होता है ना, वो सारा क्वेश्चन बन जाना चाहिए। तो हमें क्या पढ़ना होगा उर्दू, टेंथ क्लास का उर्दू क्या पढ़ना है उर्दू में, कि हमारा पूरा उर्दू में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आ जाए, यानी कि सौ में सौ मार्क्स आ जाए। तो समझिए यहाँ पर देखिए टेंथ क्लास का जो उर्दू है ना, इस उर्दू को दो भागों में बांटा गया है। यानी कि उर्दू में आप लोगों को एक तो उर्दू का किताब पढ़ना होगा, उर्दू बुक, टेंथ क्लास के उर्दू का बुक, और दूसरा उर्दू ग्रामर पढ़ना होगा। ठीक है, यानी कि उर्दू जो होता है ना, टेंथ क्लास का उर्दू का क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन पेपर में दो जगह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक तो उर्दू बुक से, यानी कि जो आप लोगों का उर्दू का किताब है टेंथ क्लास का उससे, और एक उर्दू कवायद से, यानी कि उर्दू ग्रामर से। देखिए देखिए मैं लिख दी हूँ उर्दू किताब और उर्दू कवायद, ये दो जगह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर उर्दू बुक आप लोग का कंप्लीट है और उर्दू ग्रामर कंप्लीट है तो समझिए कि आप लोग टेंथ क्लास के उर्दू सब्जेक्ट में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड ला सकते हैं। ठीक है, तो समझते हैं कि उर्दू बुक में क्या पढ़ना है और उर्दू ग्रामर में क्या क्या पढ़ना है। इसी को तो कहा जाता है सिलेबस, कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि क्या क्या पढ़ना है। तो उर्दू जैसा कि मैं आप लोगों को बताई दो जगह से पूछा जाता है, यानी कि टेंथ क्लास का जो उर्दू है उसमें दो चीज़ आप लोगों को पढ़ना है, एक तो उर्दू बुक और दूसरा उर्दू ग्रामर, यानी कि उर्दू का किताब और उर्दू कवायद। कितना कितना क्वेश्चन पूछा जाता है, तो टेंथ क्लास का जो उर्दू है ना, उसमें उर्दू ग्रामर से थर्टी थ्री परसेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, उर्दू ग्रामर से, यानी कि मान लीजिए उर्दू है हंड्रेड परसेंट, तो उसमें से जो थर्टी थ्री परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा वो ग्रामर से रहेगा, यानी कि तैंतीस प्रतिशत क्वेश्चन उर्दू कवायद उर्दू ग्रामर से पूछे जाते हैं। और बाकी जो सिक्सटी सेवन परसेंट है ना, सड़सठ परसेंट जो क्वेश्चन है वो उर्दू बुक से पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर उर्दू ग्रामर भी, यानी कि उर्दू कवायद भी इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोगों के लिए पढ़ना, और उर्दू बुक भी पढ़ना इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यहाँ से सड़सठ परसेंट और यहाँ से तैंतीस परसेंट क्वेश्चन दोनों जगह से पूछे जाते हैं। ठीक है, तो उर्दू ग्रामर का सिलेबस बताऊँगी कि उर्दू ग्रामर में क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले यहाँ पर उर्दू बुक की बात करते हैं कि उर्दू बुक जो है टेंथ क्लास का उर्दू बुक, उसमें मतलब कितना बुक है। तो देखिए टेंथ क्लास का जो उर्दू बुक है ना, इसमें दो बुक आप लोग को पढ़ना है। एक बुक का नाम है दरख्शा बुक और दूसरा का नाम है रोशनी बुक। यानी कि टेंथ क्लास का जो उर्दू का किताब है उसमें दो किताब आप लोगों को पढ़ना है, उर्दू का दो किताब। पहला है उर्दू दरख्शा, यानी कि उर्दू के दरख्शा का किताब, और दूसरा है उर्दू के रोशनी का किताब। और अब आप लोग पूछेंगे तो क्या दोनों किताब से बराबर बराबर क्वेश्चन पूछे जाते हैं? तो नहीं। देखिए, इन दोनों किताबों में जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक है ना वो है दरख्शा का किताब, उर्दू का दरख्शा। इससे जो है ना अस्सी परसेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर हंड्रेड परसेंट में से बात करें अस्सी परसेंट की, तो अस्सी परसेंट क्वेश्चन जो है ना दरख्शा के किताब से पूछे जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट किताब, इम्पॉर्टेंट बुक हो जाता है वो दरख्शा हो जाता है। यानी कि दरख्शा तो आप लोगों के लिए ज़रूरी है, अगर इसको नहीं पढ़ें तो समझिए कि आप लोग का उर्दू निकलने वाला नहीं है, ठीक है। और बाकी जो बचा बीस परसेंट क्वेश्चन, तो बीस परसेंट जो क्वेश्चन होता है ना वो रोशनी की किताब से पूछा जाता है। तो आप लोग देख सकते हैं टेंथ क्लास का उर्दू था, उर्दू में दो जगह से क्वेश्चन आते हैं, एक उर्दू बुक से और एक उर्दू ग्रामर से। उर्दू ग्रामर से तैंतीस परसेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उर्दू बुक से सड़सठ परसेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अगर उर्दू बुक की बात की जाए तो उर्दू बुक दो है, यानी कि टेंथ क्लास में दो उर्दू का किताब पढ़ना है, एक दरख्शा और दूसरा है रोशनी। अब दोनों में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है दरख्शा का किताब, क्योंकि दरख्शा के किताब से अस्सी प्रतिशत क्वेश्चन देखने को मिलता है आप लोग के एग्जाम में। और बात करें रोशनी के किताब की तो यहाँ पर बीस परसेंट क्वेश्चन आप लोग के क्वेश्चन पेपर में आते हैं रोशनी के किताब से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को पहले ही क्लियर कर देना चाहती हूँ कि सबसे ज़्यादा जो हमारा फोकस रहेगा वो दरख्शा के किताब पर रहेगा। यानी कि दरख्शा के किताब में टोटल कितने चैप्टर है बता भी दे रही हूँ, टोटल अड़तीस चैप्टर है, अड़तीस चैप्टर है। और रोशनी के किताब में टोटल बारह चैप्टर है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा फोकस किया जाएगा, यानी कि मैं सबसे ज़्यादा जो फोकस करूँगी वो करूँगी दरख्शा के किताब पर, कि आप लोग दरख्शा का किताब नो डाउट पूरा थर्टी एट चैप्टर यानी कि अड़तीस चैप्टर कंप्लीट करके ही जाइएगा। और उसके बाद से उर्दू ग्रामर, उर्दू कवायद कंप्लीट होना चाहिए। अगर बाई चांस आप रोशनी का किताब नहीं पढ़ते हैं, मतलब इसको छोड़ देते हैं, नहीं पढ़ पाते हैं किसी वजह से, हालांकि ये भी ज़रूरी है पढ़ लेना है ताकि इससे भी क्वेश्चन पूछे तो आप लोग छोड़ कर नहीं आए। अगर इसको छोड़ देते हैं तो भी आप लोगों का टेंथ क्लास में जो है ना उर्दू में बहुत बढ़िया मार्क्स आ जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आए, उर्दू में टोटल सौ में सौ आ जाए, तो फिर आप लोग को रोशनी का किताब भी पढ़ना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप लोगों को बता दी कि दरख्शा में टोटल अड़तीस चैप्टर है, रोशनी के बुक में टोटल बारह चैप्टर है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है, दरख्शा का किताब पढ़ना और उर्दू ग्रामर पढ़ना। अगर रोशनी बुक छोड़ भी देते हैं तो भी आप लोग का उर्दू में बहुत बढ़िया मार्क्स आ जाएगा, मतलब सौ में आप लोग नब्बे परसेंट ला सकते हैं बिना रोशनी का किताब पढ़े, ठीक है। तो इस वजह से मैं ज़्यादा फोकस भी नहीं करती हूँ रोशनी की किताब पर, क्योंकि दरख्शा के बुक और ग्रामर पढ़ने से ही आप लोग का काम बन जाने वाला है, तो रोशनी के बुक पढ़ने की ज़रूरत ही क्या है। लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को रोशनी का बुक पढ़ाऊंगी ताकि आप लोग हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड, सौ में सौ ला लें, ठीक है। और जैसा कि मैं आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ कि फ्रेश प्लेलिस्ट देखने को मिलेगा, जैसे कि टेंथ क्लास का जो ये सिलेबस है और ये जो वीडियो है ये आप लोगों को नए प्लेलिस्ट में देखने को मिलेगा, जिसका नाम होगा क्लास टेंथ उर्दू सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस। यानी कि ये जो Gyapan academy प्लेटफॉर्म है, जैसे ही लोगों पर आप लोग क्लिक करेंगे ना तो होम पेज खुलेगा जो Gyapan academy का, और प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाएंगे तो आप लोगों को नया प्लेलिस्ट देखने को मिलेगा जिसका नाम रहेगा क्लास टेंथ उर्दू सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस। यानी कि दरख्शा की किताब का जितना भी चैप्टर है थर्टी एट चैप्टर, वो जो अड़तीस चैप्टर पढ़ाऊंगी ऑल चैप्टर, उसका वीडियो आप लोगों को इसी प्लेलिस्ट में देखने को मिलेगा। और रोशनी का बुक जो मैं पढ़ाऊंगी उसका भी वीडियो आप लोगों को इसी प्लेलिस्ट में देखने को मिलेगा। और यहाँ तक कि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया जाएगा वो सभी ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो जो है ना इसी प्लेलिस्ट में देखने को मिलेगा। इसी वजह से इसका शॉर्टकट नाम रख दिया गया है क्लास टेंथ उर्दू सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस, ठीक है ना। और रही बात ग्रामर की, तो ग्रामर का नया प्लेलिस्ट बनेगा, क्योंकि ग्रामर में टेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास का ग्रामर एक ही साथ में पढ़ाऊंगी, तो उसका प्लेलिस्ट का नाम बता दे रही हूँ। ग्रामर का प्लेलिस्ट का नाम रहेगा उर्दू ग्रामर, उर्दू ग्रामर और सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस, यानी कि इसी तरीके से रहेगा सेशन दो हज़ार चौबीस और पच्चीस, ठीक है। बस यहाँ पर उर्दू ग्रामर हो जाएगा। यहाँ पर सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस लास्ट में देखने को मिलेगा। अगर उर्दू सब्जेक्ट है तो class tenth Urdu, Urdu grammar है तो उर्दू ग्रामर सेशन दो हज़ार चौबीस, मतलब लास्ट में चौबीस पच्चीस आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी तरीके से हर सब्जेक्ट के साथ होगा। क्लास टेंथ नॉन हिंदी है तो लास्ट में सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस रहेगा, बस स्टार्टिंग में क्या जुड़ जाएगा class tenth non Hindi. Class tenth science है तो class tenth science session दो हज़ार चौबीस पच्चीस, क्लास टेंथ मैथमेटिक्स सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस, ठीक है। तो इसी तरीके से करके आप लोग को प्लेलिस्ट बनाए जाएंगे, ठीक है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि जो भी मैं दरख्शां का किताब पढ़ाऊंगी इसमें जितना भी चैप्टर है वो सभी चैप्टर कंप्लीट कराऊंगी, और रोशनी का किताब जो भी पढ़ाऊंगी वो सभी वीडियोज़ आप लोग को कहाँ मिलेंगे, तो इसी प्लेलिस्ट में देखने को मिलेंगे, क्लास टेंथ उर्दू सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस। जैसे ही आप लोग प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे ना, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो फर्स्ट ही आप लोग को दिखाई देगा ये प्लेलिस्ट, ठीक है ना। और ये जो वीडियो आज का ये वीडियो है ना इसी प्लेलिस्ट में डाल दिया जाएगा, इसी प्लेलिस्ट में आप लोग को देखने को मिलेगा। अब ज़रा बात कर लेते हैं कि दरख्शां का जो किताब है इसमें जो अड़तीस चैप्टर है, अड़तीस चैप्टर, ये वो कौन कौन से है, यानी कि अड़तीस चैप्टर का नाम मैं यहाँ पर लिख दी हूँ ताकि आप लोगों को ढूंढने में दिक्कत ना हो। यहाँ पर अड़तीस चैप्टर का नाम लिख दी हूँ, ज़रा इस पर एक नज़र डाल लेते हैं कि कौन कौन से वो अड़तीस चैप्टर है जो कि आप लोगों को कवर करने हैं, पढ़ने हैं। और आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, इतना सारा चैप्टर देखकर आप लोग डर गए होंगे, ओ my God अड़तीस चैप्टर पढ़ना होगा और याद रखना होगा। ये आप लोग इतना बड़ा मत समझिए, बहुत आसान है, एकदम हलवा, एकदम ईजी बना कर रख देंगे। आप लोग बस हमारे साथ जुड़े रहें, सब कुछ आसान होगा। यहाँ तक ये इतने अड़तीस चैप्टर है ना, ये अड़तीस चैप्टर और उनके राइटर का नाम याद रखने का भी ट्रिक आप लोगों को बताया जाएगा। बस आप लोग जुड़े रहें और हमारे साथ तैयारी करते रहें, टेंशन नहीं लेना है, मैं आप लोगों को पहले ही बता दी हूँ, पढ़ाई को लेकर कभी भी प्रेशर में आना ही नहीं है, ठीक है। तो ज़रा मैं यहाँ पर लिखी हूँ अड़तीस चैप्टर का नाम ताकि आप लोग नाम देख लें कौन कौन से वो चैप्टर हैं और एक नज़र दौड़ा लें, ठीक है। आप लोग को एक तरह से अंदाज़ा मिल जाए कि हाँ ये ये चैप्टर है, बस इसी वजह से लिखी हूँ, आप लोग को डराने के लिए नहीं लिखी हूँ। आप लोग को बेशक नहीं डरना है, बस आप लोग को यहाँ पर नाम देख लेना है कि कौन कौन से वो चैप्टर है। और रोशनी के बुक का भी जो बारह चैप्टर है, बोर्ड को मिटाऊंगी और बारह चैप्टर का नाम लिख दूंगी, ज़रा उस पर भी एक नज़र डाल लीजिएगा, देख लीजिएगा कि कौन कौन से वो बारह चैप्टर हैं। और यहाँ तक कि उर्दू कवायद में क्या क्या पढ़ने हैं, कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, वो भी लिख कर मैं बोर्ड पर बता दूंगी। सबसे पहले ज़रा दरख्शां की बात कर लेते हैं। दरख्शां में जो थर्टी एट चैप्टर है उसमें जो सबसे पहला चैप्टर का नाम है वो है हमद खुदाए अज़ोज़ल, यानी कि सबसे पहला चैप्टर का नाम क्या है, हमद खुदाए अज़ोज़ल।
ठीक है, ये पढ़ना है पहला चैप्टर। दूसरा का नाम है भाभी जान, तीसरा का नाम है फ़रार, चौथा का नाम है कटी हुई शाख। इसी तरह पाँचवें चैप्टर का नाम है आशियाना, छठे चैप्टर का नाम है आलमी हिद्दत, रया, अदब की पहचान, ठीक है। चैप्टर नंबर नाइन का नाम है हिंदुस्तानी आइन के मेमार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। यहाँ पर मैं थोड़ा जगह नहीं था, स्पेस नहीं था, इसी वजह से आधा ही चैप्टर का नाम लिखी हूँ। फुल चैप्टर का नाम क्या है? हिंदुस्तानी आइन के मेमार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, यानी कि मजमून है, ये निबंध है जो कि भीमराव अंबेडकर पर लिखा गया है। उसी तरीके से उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर, ये दसवां चैप्टर है। ग्यारहवां चैप्टर का नाम है आर्यभट्ट और तरेगना। बारहवें चैप्टर का नाम है फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू। तेरहवें चैप्टर का नाम है खुतूत गालिब। चौदहवें चैप्टर का नाम है खुतूत शहबाज, यानी कि तेरह नंबर चैप्टर में आप लोग को गालिब के ख़त के बारे में पढ़ना है। उसी तरीके से चौदहवें चैप्टर में आप लोग को शहबाज के ख़त के बारे में पढ़ना है, अब्दुल गफूर शहबाज, और मेहदी अफादी के ख़त आप लोग को पढ़ना है पंद्रहवें चैप्टर में। और बेदी से, राजेंद्र सिंह बेदी से जो इंटरव्यू लिया गया था उस इंटरव्यू को आप लोग को सोलहवें चैप्टर में पढ़ना है। मनाजिर कुदरत जो कि एक नज़्म यानी कि कविता है, इसको पढ़ना है। इंडिया गेट, ये भी एक नज़्म यानी कि कविता है। हम नौजवान हैं, बिजली का खंबा, ये दोनों नज़्म यानी कि कविता ही है। नज़्म बहुत आसान थी पहले, ये भी नज़्म ही है। खड़ा डिनर, ये ज़रीफ़ाना नज़्म है, यानी कि जिसमें हंसी मजाक हो, ठीक है। बहुत आसान आसान चैप्टर है, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। आरिफ की मौत पर ये तेईसवां चैप्टर है। चौबीसवें चैप्टर का नाम है ज़हर इश्क, जो कि एक मसनवी है। उसी तरीके से गुलजार नसीम, ये भी मसनवी है। जज़्बा इश्क, ये भी मसनवी है, ठीक है। और सत्ताईस अट्ठाईस ये दो चैप्टर जो है ना, इनमें गज़ल दिया गया है। सताईसवें चैप्टर में पहला गज़ल है और दूसरे मतलब दूसरी गज़ल जो है ना अट्ठाईसवें चैप्टर में है, जो कि मुबारक अज़ीम आबादी की है। यानी कि मुबारक अज़ीम आबादी की दो गज़ल पढ़नी है, अहमद फ़राज़ की दो गज़ल पढ़नी है, ठीक है। उसी तरीके से हसन नईम की दो गज़ल पढ़नी है और परवीन शाकिर की दो गज़ल पढ़नी है और लास्ट इरफान सिद्दीकी की दो गज़ल पढ़नी है। तो यहाँ तक तो थर्टी सिक्स तक कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद से थर्टी सेवन और थर्टी एट, तो थर्टी सेवन में दोहा दे दिया गया है, दोहे को पढ़ना है आप लोगों को, और थर्टी एट में जमुना की लहरें उठती हैं, ये गीत है, इसको पढ़ना है। बस बताइए, ज़्यादा टफ भी नहीं है। और ये जो स्टार्टिंग में ये हमद है, भाभी जान, फरार, कटी हुई शाख, आशियाना, ये ये जो चारों चैप्टर है ना, ये अफसाना यानी कि कहानी है। और आलमी हिद्दत हो गया, रिया हो गया, अदब की पहचान, हिंदुस्तानी आइन के मेमार डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर, और उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर, यहाँ तक जो है ना आप यूँ कह सकते रुकिए, ये जो है ना ये मजमून यानी कि निबंध है। छः से लेकर ग्यारह चैप्टर तक निबंध है, मजमून है। दो से लेकर पाँचवें चैप्टर तक जो है ना ये अफसाना यानी कि कहानी है, यानी कि भाभी जान कहानी है, फरार नाम का ये जो चैप्टर है ये भी एक कहानी है, ठीक है। और फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू, और उसके बाद से ये ख़ुतूत गालिब, ये तो ख़त है, आप लोग जानते ही हैं, ये तीनों ख़त है। बेदी से इंटरव्यू, ये एक इंटरव्यू है, और बाकी ये जितने भी है ना ये नज़्म है, ठीक है। यहाँ तक खड़ा डिनर तक ये सभी नज़्म है। ये है मरसिया आरिफ की मौत पर, और ये मसनवी है। तो ये आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ाया जाएगा तो बताते चला जाएगा कि कौन चैप्टर क्या है, कौन सा हमद है, कौन अफसाना यानी कि कहानी है, कौन ड्रामा है और कौन मजमून यानी कि निबंध है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को यहाँ पर दरख्शां का किताब का थर्टी एट चैप्टर का नाम पता चल गया होगा कि कौन कौन से वो चैप्टर है। अब अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए स्क्रीनशॉट। नहीं तो आप लोग आज के इस वीडियो में जो भी सिलेबस बताया गया इसका पी डी एफ जो है ना आप लोग को टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा। जैसा कि मैं आप लोग को पहले ही बता चुकी हूँ, free of cost P D F दिया जाएगा, जो कुछ भी पढ़ाया जाएगा उसका। तो आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाइए पी डी एफ लेने के लिए। Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, Gyapan academy और लास्ट में ऑफिशियल। आप लोग सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप लोग के मोबाइल में टेलीग्राम ऐप होगा तो टेलीग्राम ऐप को खोलिए और सर्च कीजिए Gyapan academy official, Telegram channel दिख जाएगा, आराम से ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग डिस्क्रिप्शन को खोलकर टेलीग्राम चैनल के लिंक पर क्लिक करके भी जुड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो वहाँ से आप लोग पी डी एफ ले सकते हैं। ठीक है, अब मैं बोर्ड को मिटाती हूँ और जो रोशनी के बारह चैप्टर है उनका नाम लिखती हूँ और उर्दू कवायद में जो पढ़ना है वो मैं लिखती हूँ। ठीक है, आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, स्क्रीनशॉट भी लीजिए या फिर पी डी एफ लीजिए, जिस तरह से भी लीजिए। मैं तो कहूँगी आप लोग जीरोक्स ज़रूर निकलवा लीजिएगा, चाहे आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर रख रहे हो कॉन्टेंट या फिर पी डी एफ ले रहे हो, जीरोक्स निकलवाना है ताकि आप लोग जब चाहे तब उलट कर देख सके, अंडरलाइन करके प्रैक्टिस वगैरह कर सके। ठीक है, तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए, मैं रोशनी के बुक का जो बारह चैप्टर है उसका नाम मैं लिख दी हूँ, जिसमें से पहले चैप्टर जो पहला चैप्टर है उसका नाम है हिंदुस्तानी अदब का तसव्वुर। यानी कि पहला चैप्टर जो है ना उसमें आप लोग को हिंदुस्तानी अदब के बारे में पढ़ना है, हिंदुस्तानी अदब का तसव्वुर यानी कि इमेजिनेशन। ठीक है, उसी तरीके से दूसरा चैप्टर का नाम है सेकेंड हैंड, तीसरा का नाम है वात्रक के किनारे जो कि ये अफसाना है, सेकेंड हैंड भी अफसाना यानी कि कहानी है, वात्रक के किनारे ये भी अफसाना यानी कि कहानी है, सूरज का घोड़ा, अर्जुन। ठीक है, छठे चैप्टर का नाम है खाली संदूक, सातवें चैप्टर का नाम है अंग्रेजिया बाबू, ये भी अफसाना यानी कि कहानी ही है। ठीक है, बहुत ही फ़नी ये भी कहानी है। उसी तरीके से आठवां चैप्टर जो कि एक कहानी नहीं है, अफसाना नहीं है, ये एक नज़्म है वारिस शाह से। दिए भी ये एक नज़्म है, बारिश की एक सुबह ये भी एक नज़्म यानी कि कविता है, इंसान ये भी एक नज़्म है, और लास्ट जो बारहवां चैप्टर है ये भी एक नज़्म ही है जिसका नाम है वह मुलाकात। तो ये बारह चैप्टर हो गए रोशनी के बुक से। ठीक है, अब बात करते हैं कि ग्रामर में आप लोग को क्या क्या पढ़ना है। ग्रामर इंपॉर्टेंट है, ग्रामर आप लोग को छोड़ना नहीं है क्योंकि total thirty three question thirty three percent question पूछे जाते हैं। तो ग्रामर में आप लोग को हर्फ के बारे में पढ़ना है। ठीक है, हर्फ क्या है और हर्फ के जो मतलब इम्पॉर्टेंट टॉपिक है वो आप लोग को पढ़ा दिए जाएंगे, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। देखिए, कल से क्लास स्टार्ट हो रहा है, कल से चैप्टर पढ़ाना स्टार्ट किया जाएगा और कोशिश की जाएगी कि हर रोज़ वीडियो अपलोड हो, लेकिन बीच में कभी वीडियो अपलोड नहीं होता है, एब्सेंट हो जाता है, तो क्या आप लोग पढ़ाई करना छोड़ देंगे, इंतज़ार करेंगे कि वीडियो अपलोड होगा तभी हम पढ़ाई करेंगे? ऐसा नहीं करना है। एब्सेंट अगर वीडियो हो जाता है, ठीक है, एक दिन मान लीजिए एक दो दिन वीडियो नहीं अपलोड हुआ, तो उस वक्त आप लोग पिछला वाला वीडियो देखकर, यानी कि जो पहले पढ़ा दिया गया रहेगा उसी को देखकर प्रैक्टिस करना है, रिवीजन करना है। तो वीडियो एब्सेंट होने पर मान लीजिए एक दो दिन वीडियो नहीं अपलोड हुआ, तो उस वक्त आप लोग क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, पहला वाला वीडियो देखकर जो कुछ भी पहले पढ़ा दिया रहेगा उसका रिवीजन करना है, प्रैक्टिस करना है, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, तो उर्दू ग्रामर में हर्फ को पढ़ा दिया जाएगा। उसके बाद से लफ्ज़ के बारे में पढ़ना है कि लफ्ज़ किसे कहते हैं और लफ्ज़ की जो अलग अलग किस्में हैं उसके बारे में पढ़ना है। जो इसमें इंपॉर्टेंट है टेंथ क्लास के लिए जो इंपॉर्टेंट होता है वही पढ़ाया जाएगा। और उर्दू ग्रामर तो टेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास का एक ही साथ में पढ़ाऊंगी। उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट का नाम क्या रहेगा, उर्दू ग्रामर सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस। और उर्दू ग्रामर में जो भी टॉपिक मैं पढ़ाऊंगी वो टेंथ क्लास के लिए भी इंपॉर्टेंट होंगे और ट्वेल्थ क्लास के लिए भी इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि उर्दू ग्रामर टेंथ और ट्वेल्थ दोनों में लगभग सेम ही होता है ग्रामर का टॉपिक। इसी वजह से एक ही प्लेलिस्ट का नाम दे दिया गया है उर्दू ग्रामर सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस। तो जो टेंथ क्लास वाले हैं वो भी इसी प्लेलिस्ट को फॉलो करेंगे और ट्वेल्थ क्लास वाले जितने भी स्टूडेंट हैं वो भी इसी प्लेलिस्ट को फॉलो करेंगे। यानी कि उर्दू ग्रामर जो होगा वो टेंथ ट्वेल्थ दोनों को कंबाइन करके पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो लफ्ज़ हो गया। उसके बाद से इस्म आप लोगों को पढ़ना है। इस्म क्या है, इस्म की कितनी किस्में हैं, यानी कि टाइप्स ऑफ नाउन, ठीक है। इस्म को इंग्लिश में कहा जाता है नाउन। तो इसमें इस्म से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इस्म जो टॉपिक है ना ये इंपॉर्टेंट हो जाता है टेंथ क्लास के लिए भी और ट्वेल्थ क्लास के लिए भी। तो इस्म को बड़ी ध्यान से पढ़ना है आप लोगों को। उसी तरीके से ज़मीर, ज़मीर के बारे में पढ़ना है जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्रोनाउन और हिंदी में कहा जाता है सर्वनाम, ठीक है। ज़मीर की अलग अलग टाइप है, इसको पढ़ना है। फ़ेल पढ़ना है यानी कि वर्ब क्रिया। जुमला को पढ़ना है। जिन्स पढ़ना है जिसमें मुज़क्कर और मुअन्नस आता है, ठीक है, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। जिन्स का मतलब क्या, जेंडर। और उसी तरीके से वाहिद जमा पढ़ना है आप लोगों को, एक वचन और बहुवचन। वाहिद जमा से क्वेश्चन, जिन्स से क्वेश्चन और ज़िद और मुतज़ाद से ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड, विपरीतार्थक शब्द आप लोग हिंदी में पढ़े होंगे, वही बात है। ज़िद को मुतज़ाद भी कहा जाता है और इसका जमा होता है अज़दाद, ठीक है। उसी तरीके से मुतरादिफ आप लोग को पढ़ना है, मुहावरा वगैरह पढ़ना है। तो ये उर्दू ग्रामर के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो कि आप लोग को पढ़ा दिए जाएंगे, आप लोग टेंशन नहीं लीजिएगा। तो फाइनली यहाँ पर मैं आप लोगों को उर्दू का सिलेबस कंप्लीट बता दी कि क्या क्या आप लोगों को पढ़ना है। एक बार अपने ज़ुबान से मैं रिवीजन कर दे रही हूँ ताकि आप लोगों के माइंड में स्ट्रक्चर सा बन जाए। जो तो टेंथ क्लास का उर्दू बीच में रखते हैं। उर्दू उर्दू दो जगह से पूछा जाता है, एक ग्रामर से और एक उर्दू के बुक से। ग्रामर से तैंतीस प्रतिशत क्वेश्चन आता है और सिलेबस क्या है, मतलब ग्रामर कहाँ कहाँ से पूछे जाते हैं, तो ये टॉपिक मैं लिख दी हूँ, बस यहीं से पूछे जाते हैं। और रही बात उर्दू बुक की, तो उर्दू बुक से बचा सड़सठ यानी कि सड़सठ परसेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और उर्दू का बुक कितना है टेंथ क्लास में, तो दो बुक है, एक दरख्शा एक दरख्शा और दूसरा है रोशनी। दरख्शा से अस्सी प्रतिशत क्वेश्चन पूछे जाते हैं और रोशनी से मात्र बीस प्रतिशत। तो सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बुक है आप लोगों के लिए वो दरख्शा का बुक है, ठीक है। दरख्शा में टोटल थर्टी एट यानी कि अड़तीस चैप्टर है, जो कि मैं सभी चैप्टर का नाम लिखकर आप लोगों को बताई थी। और रोशनी के बुक में टोटल बारह चैप्टर है जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली आप लोगों का टेंथ क्लास के उर्दू का सिलेबस में आप लोगों को बता दी कि उर्दू में क्या क्या पढ़ना है। तो चलिए फाइनली आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। आप लोग Gyapan academy के साथ फुल्ली एनर्जी के साथ जुड़ जाए। कल से क्लासेस स्टार्ट होंगी और चैप्टर वन से आप लोगों को पढ़ाया जाएगा। जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर कर दे और सभी लोगों को जोड़ भी दे Gyapan academy से। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं तो मैं फिर से कह दे रही हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।